शासन से प्राप्त भूमि का कलेक्टर की अनुमति के बिना विक्रय किए जाने और chattisgarh भू राजस्व संहिता उन्नीस सौ उनसठ के प्रावधानों के विपरीत उसी वाद भूमि का विधि विरुद्ध नामांतरण आदेश पारित कर गंभीर लापरवाही बरतने के आरोप में durg संभाग आयुक्त ने तहसीलदार durg को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है, जिसमें निलंबन अवधि में मुख्यालय कार्यालय में तहसीलदार को निलंबन अवधि में नियम अनुसार जीवन निर्वाह भत्ता दिया जाएगा। durg संभाग आयुक्त सत्यनारायण राठौर ने शासन से प्राप्त भूमि का कलेक्टर की अनुमति के बिना विक्रय किए जाने पर पूर्व में नामांतरण निरस्त करने के बाद एवं अपीलीय न्यायालयों द्वारा नामांतरण खारिज करने के बाद भी chattisgarh भू राजस्व संहिता उन्नीस सौ उनसठ के प्रावधानों के विपरीत उसी भूमि का विधि विरुद्ध नामांतरण आदेश पारित करने एवं कर्तव्य निर्वहन में गंभीर लापरवाही बरतने के आरोप को chattisgarh सिविल सेवा आचरण नियम उन्नीस सौ पैंसठ के प्रतिकूल मानते हुए तहसीलदार durg प्रफुल्ल कुमार गुप्ता को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। वह निलंबन अवधि में मुख्यालय कार्यालय कलेक्टर मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी निर्धारित किया गया है। इस दौरान तहसीलदार प्रफुल्ल कुमार गुप्ता को निलंबन अवधि में नियम अनुसार जीवन निर्वाह भत्ते की पात्रता होगी। बता दें, ग्राम बोड़ेगांव पटवारी हल्का नंबर दस बटे चौदह राजस्व निरीक्षक मंडल durg एक तहसील व जिला durg स्थित खसरा नंबर सात सौ सत्रह रकबा जीरो दशमलव बयानबे सौ हेक्टेयर भूमि का अवैध तरीके से नामांतरण करने के संबंध में दो मई दो हज़ार चौबीस को शिकायत प्राप्त हुई थी। उक्त शिकायत पर कलेक्टर durg से प्रतिवेदन प्राप्त किया गया था, जिसके अवलोकन कर पाया गया कि शासन से प्राप्त भूमि का कलेक्टर की अनुमति के बिना विक्रय कर दिया गया था। इस संबंध में durg तहसीलदार प्रफुल्ल कुमार गुप्ता को संभाग आयुक्त कार्यालय द्वारा कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था, जिसके प्रत्युत्तर में उनके द्वारा जवाब प्रस्तुत किया गया, जिसके परीक्षण में उनका जवाब समाधान कारक नहीं एवं शासन से प्राप्त भूमि का नामांतरण करने में प्रथम दृष्टया अनियमितता बरतना पाया गया। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.